हेलो दोस्तों, evil enigma में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, ऐसा बोला जाता है कि जिस इंसान का अंतिम संस्कार ना हो पूरी विधि विधान से, तब तक उसकी आत्मा को शांति नहीं मिलती और इस बात को हर धर्म में माना जाता है। ऐसी एक हॉन्टेड कहानी जिसमें एक नहीं कई डेड बॉडीज का अंतिम संस्कार नहीं किया गया और उनकी भटकती आत्माओं ने उस जगह पर अपना कब्जा जमा लिया। तो आइए दोस्तों जानते हैं कौन सी है ये जगह। Khairatabad science college. Hyderabad एक बहुत अच्छा शहर है और यहाँ जितनी खूबसूरती है उतनी ही हॉन्टेड लोकेशन भी है। आज हम बात कर रहे हैं khairatabad science college की। एक टूटी सी बिल्डिंग फ्लाईओवर के पास, जिसे कई लोग साइंस कॉलेज कहते हैं, वहीं कई लोग khairatabad science college भी कहते हैं। अब इस बिल्डिंग की कहानी यूं है कि कई साल पहले यहाँ साइंस कॉलेज था और लैब्स में डेड बॉडीज के ऊपर एक्सपेरिमेंट्स टेस्ट किए जाते थे। एक दिन अचानक ये बिल्डिंग का एक हिस्सा टूट गया और ये कॉलेज बंद कर दिया गया। अब रातों रात एक कॉलेज बंद हो गया और अंदर रखी डेड बॉडीज यूं ही बायोलॉजी लैब्स में छोड़ दी गई। कॉलेज में अवैध एंट्रीज को रोकने के लिए गार्ड्स तैनात किए गए। साथ ही साथ गवर्नमेंट को डर था कहीं ये चोरों का, नशेड़ियों का अड्डा ना बन जाए या फिर सुनसान होने की वजह से ये एक क्राइम लोकेशन ना बन जाए। अब यहाँ ऐसी घटनाएं होने लगी जिसने कॉलेज के पास से गुजरने वालों के मन में डर बैठा दिया। दरअसल दो गार्ड इस कॉलेज की रखवाली के लिए रखे गए थे और उनमें से एक गार्ड एक रात अंदर गया और कभी नहीं लौटा। दूसरे गार्ड ने कुछ दिन बाद पुलिस में कंप्लेंट की और पुलिस ने तहकीकात शुरू की। अब जैसे ही पुलिस कॉलेज में गई तो वहां गार्ड मरा हुआ पाया गया और उसकी हालत ऐसी थी जैसे उसने मरने से पहले किसी डरावनी चीज को देख लिया हो, क्योंकि गार्ड की डेड बॉडी की आंखें खुली हुई थी और मानो ऐसा लग रहा था कि वो डरकर मरा हो। उस गार्ड ने उस कॉलेज में क्या देखा, ये राज उसी के साथ इस दुनिया से चला गया।
ये राज भी उसी के साथ चला गया सर।
साथ ही साथ पुलिस को कई और लाशें भी इस कॉलेज में मिली जो कि गुमनाम थी। आप सभी लोगों के मन में एक सवाल आया होगा कि आखिर उस रात ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से उस गार्ड को उस कॉलेज में जाना पड़ा। तो दूसरे गार्ड ने पुलिस को बताया कि जब से उन दोनों गार्ड्स ने ड्यूटी ज्वाइन की थी तब से कॉलेज में अजीब अजीब आवाजें आती थी, मानो कॉलेज उन दोनों को किसी बहाने से अपने पास बुला रहा है, पर वो दोनों नहीं जाते थे। एक रात अंदर से एक बच्ची की जोर जोर से चिल्लाने की आवाजें आ रही थी, जैसे मानो उस बच्ची को कोई मार रहा हो।
उसी बच्ची को बचाने के लिए वो गार्ड अंदर गया था और फिर अनसॉल्व्ड मिस्ट्री की तरह ये बात फैल गई कि जो भी इस कॉलेज में जाता है वो कभी लौट कर नहीं आता, क्योंकि जब से कॉलेज बंद हुआ है उसके बाद जो भी अंदर गया वो कभी लौटा ही नहीं और बहुत से अननोन लोगों की लाशें इस कॉलेज में मिली है। पर इन सब से हटकर एक और बात इस कॉलेज में फेमस हुई है। जब से कॉलेज बंद हुआ है उसके बाद से इस कॉलेज के पास से गुजरने वाले लोगों ने कंकाल को चलते हुए इस कॉलेज में देखा है। वहीं कई लोगों ने चिल्लाने की आवाजें सुनी हैं। कई लोगों का मानना है कि जब कॉलेज बंद हुआ था तो लैब में पड़ी सारी डेड बॉडीज को डिस्पोज्ड ऑफ कर देना चाहिए था, या फिर यूं कहे कि उनका अंतिम संस्कार कर देना चाहिए था, जो कि नहीं हो पाया और उन्हीं की आत्मा इस कॉलेज में आज भी भटकती है। आज भी इस कॉलेज में जाने वाला इंसान लैब में पड़ी डेड बॉडीज को देख सकता है, क्योंकि कभी उन्हें डिस्पोज्ड ऑफ ही नहीं किया गया। हैदराबाद जितना खूबसूरत है उतना ही मिस्टीरियस भी कुछ जगहों के कारण, जैसे Ramoji Film City, डेढ़ लाख का घर, Kundan Bagh. अगर आप इन सब जगहों के बारे में नहीं जानते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर इस वीडियो के बाद जरूर देखें। आप सभी लोगों को क्या लगता है इस साइंस लैब की कहानी के बारे में, हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही साथ ये भी बताएं कि आप जाना पसंद करेंगे ऐसी हॉन्टेड लोकेशन पर। और भी मिस्टीरियस वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें, जिससे आप लोगों को सबसे पहले मिल सके हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन। साथ ही साथ हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, हमारे पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में है।